आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो बेसिकली onchain कैटेगरी का है और टाइटल से आप समझ ही गए होंगे कि हम funding rates की बात कर रहे हैं। आपने बहुत सी funding rates की वीडियो देखी होंगी, लेकिन अभी तक आपको एक क्लैरिफिकेशन नहीं मिली, आपको सही से समझ नहीं आया कि funding rates होते क्या हैं और काम किस तरह करते हैं। इस वीडियो में आज मैं आपको funding rates समझाऊंगा कि funding rates क्या होते हैं, हम मार्केट को किस तरह प्रेडिक्ट कर सकते हैं funding rates की मदद से। So without any further due जाते हैं स्क्रीन की तरफ और देखते हैं कि funding rates क्या हैं। इस वक्त मैं जिस वेबसाइट पे हूँ उसका नाम कॉइन ग्लास है, मैं डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक भी दे दूंगा। जब आप इसको खोलेंगे तो इसका जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरह से होगा। अगर आप स्क्रीन पे देखें तो आपको यहाँ पे बहुत से वैल्यूज़ नज़र आ रही होंगी, कुछ ग्रीन है, कुछ रेड हैं और कुछ वाइट हैं। अब इनका मतलब क्या है, आपको मैं मैथमेटिकल नंबर्स को समझाने से पहले थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ कि funding rates होते क्या हैं। बेसिकली फंडिंग रेट हमें बताते हैं कि मार्केट में ज़्यादा लोगों ने लॉन्ग ओपन किया है या शॉर्ट ओपन किया है। अगर तो लोग ज़्यादा लॉन्ग ओपन कर रहे हैं, इसका मतलब है कि उनकी लिक्विडेशन जो लेवल है वो नीचे की तरफ बन चुका है। और इसी तरह अगर ज़्यादा लोग शॉर्ट ओपन कर रहे हैं तो मार्केट उन्हें लिक्विडेट करने के लिए ऊपर की तरफ जा सकती है। और ऐसा क्यों है? क्योंकि जब वो शॉर्ट पोजीशंस ओपन करेंगे वो ये एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि मार्केट नीचे की तरफ गिरेगी और इस वजह से उनकी पोजीशन ओपन करने की वजह से एक ख़ास लेवल पे काफ़ी लिक्विडेशंस जमा हो जाएंगी और मार्केट बेसिकली उन लिक्विडेशंस को ही ग्रैब करने के लिए अपवर्ड मूव करेगी। स्क्रीन पे अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको जो नंबर शो हो रहे हैं, मैं आपको अब इनका मैथमेटिकल वैल्यू बता देता हूँ। 0.01 एक न्यूट्रल नंबर है। नेगेटिव funding rates के लिए आपको स्क्रीन पे जो ग्रीन वैल्यूज़ नज़र आ रही होंगी वो सिंपली नेगेटिव funding rates होंगे। बेशक उनके साथ नेगेटिव का साइन हो या ना हो, आपको उनको देख के ही समझ आ जाएगा कि वो 0.01 से कम वैल्यू है। इसी तरह अगर कोई 0.01 से ज़्यादा की वैल्यू है तो वो पॉजिटिव फंडिंग रेट को दिखाएगा, तो वो ये हमें बताएगा कि इस वक्त मार्केट में ज़्यादा लोग लॉन्ग ओपन कर रहे हैं। अगर आप सोलाना के केस में देखें तो काफ़ी लोगों ने शॉर्ट ओपन किया हुआ है, 0.01 से कम है वैल्यू और साथ नेगेटिव भी है साइन। मैं आपको इसका एक और कॉन्सेप्ट समझाता हूँ। जो funding rates हैं बेसिकली ये फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट की वजह से जनरेट होते हैं। आपने बाइनांस या कोई भी इस तरह का ब्रोकर इस्तेमाल किया होगा तो वहाँ आपने देखा होगा हर स्पेसिफिक एट आवर्स के बाद एक फंडिंग फ़ी जो है वो वॉलेट से आपकी डिडक्ट हो रही होती है। तो ये फंडिंग फ़ी क्या है बेसिकली कि अगर ज़्यादा लोगों ने लॉन्ग ओपन किया है तो वो लोग फ़ी पे करेंगे उन लोगों को जिन्होंने शॉर्ट ओपन किया है। और अगर ज़्यादा लोगों ने शॉर्ट ओपन किया है, सपोज करते हैं कि 100 पीपल हैं जिनमें से 60 ने शॉर्ट ओपन किया है, तो ये 60 उस स्पेसिफिक टाइम पीरियड के गुजरने के बाद उन 40 पीपल को फंडिंग फ़ी देंगे। और फंडिंग फ़ी डिपेंड होगी कि कितने लोगों ने शॉर्ट ओपन किया है या कितने लोगों ने लॉन्ग ओपन किया है। अगर बहुत ज़्यादा शॉर्ट है तो वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में फंडिंग फ़ी पे करेंगे लॉन्ग को। इसी तरह अगर बहुत ज़्यादा लॉन्ग ओपन है तो वो ज़्यादा फ़ी देंगे शॉर्ट को। और इसका प्राइम मोटिव क्या है कि मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल ना हो जाए। इसी तरह अगर जितने ज़्यादा लोग लॉन्ग ओपन करने लगेंगे या शॉर्ट ओपन करने लगेंगे उस हिसाब से फंडिंग फ़ी भी बढ़ती चली जाएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि मैं पर्सनल कोचिंग भी प्रोवाइड करता हूँ।
और अगर तो आप trading सीखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए कैलेंडली के लिंक पे जाके मेरे साथ 15 मिनट्स की फ्री क्लास बुक कर सकते हैं। अब मैं आपको funding रेट का एक और कॉन्सेप्ट देता हूँ जो आपको आज तक नहीं दिया होगा किसी ने, कि फंडिंग रेट जो कि फ्यूचर का होता है वो स्पॉट में किस तरह आप मैच कर सकते हैं। बेसिकली जो आप कॉन्ट्रैक्ट फ्यूचर्स में कर रहे हैं उसकी फंडिंग फ़ी लग रही है, यानी फंडिंग रेट हमें रिप्रेजेंट कर रहा है कि फ्यूचर्स में कितने लोगों ने लॉन्ग ओपन किया है या शॉर्ट ओपन किया है। अगर ज़्यादा लोगों ने शॉर्ट ओपन कर दिया है फ्यूचर्स में, इसका मतलब है कि जो स्पॉट की प्राइस है उस स्पेसिफिक कॉइन या टोकन की फ्यूचर्स में उसी स्पेसिफिक कॉइन या टोकन की प्राइस नीचे चल रही है, यानी उस स्पॉट की प्राइस से कम चल रही है। अब होता क्या है कि जब लोग शॉर्ट ओपन करते हैं तो प्राइस में डिफरेंस आ गया, जो आपका स्पॉट है उसकी प्राइस और ये फ्यूचर की प्राइस है, तो शॉर्ट ओपन करने से ये नीचे आ गई। मार्केट में स्पॉट की प्राइस मैग्नेट की तरह काम करती है और फ्यूचर की प्राइस उससे मैच करने के लिए, लोगों को लिक्विडेट करने के लिए फ़ौरन ऊपर जाएगी। इसी तरह अगर ज़्यादा लोगों ने लॉन्ग ओपन कर दी है, इसका मतलब है कि वो जो स्पेसिफिक कॉइन या टोकन है उसकी प्राइस स्पॉट के पेयर से ज़्यादा है और स्पॉट का पेयर जैसा कि मैग्नेट की तरह काम करेगा तो ये फ्यूचर की प्राइस ज़्यादा लॉन्ग ओपन होने की वजह से वापस आएगी और उसको स्पॉट के पेयर के साथ मैच करेगी। अब मैं अगर आपको यहाँ पे सोलाना के केस में बताऊँ तो मैं वेबसाइट पे जाता हूँ trading व्यू, और यहाँ पे हम सोलाना को अभी देखते हैं कि सोलाना की क्या प्राइस चल रही है। अगर आप देखें सोलाना को यूएसडीटी पेयर में नॉर्मल बाइनेंस के, तो यहाँ पे आपको इसकी प्राइस 19.32 नज़र आ रही है। और इसी को अगर मैं डुप्लीकेट कर दूँ और सोलाना के परपेचुअल कॉन्ट्रैक्ट में जाके देखूँ, सोलाना USDT dot P, तो आप देखेंगे कि सोलाना की जो प्राइस है वो कम होगी स्पॉट की प्राइस से। ये आप देख सकते हैं 19.33 प्राइस चल रही है स्पॉट में, जबकि फ्यूचर्स में चल रही है 19.31। तो फ्यूचर्स की प्राइस स्पॉट की प्राइस को मैच करने के लिए ऊपर की तरफ आएगी, यानी उन लोगों को लिक्विडेट करेगी जिन्होंने ये एक्सपेक्ट किया कि मार्केट नीचे जाएगी और अब उनकी लिक्विडेशन ऊपर जमा हो गई है तो मार्केट उसे ग्रैब करेगी। आप इसको दोनों कॉन्सेप्ट में ले सकते हैं। अगर ज़्यादा लोगों ने शॉर्ट ओपन किया है तो मार्केट उनके अगेंस्ट मूव होगी, या अगर ज़्यादा लोगों ने शॉर्ट ओपन किया है तो सिंपली फ्यूचर्स की प्राइस जो है स्पॉट की प्राइस से नीचे आ गई है और स्पॉट की प्राइस मैग्नेट की तरह काम करेगी, इसलिए फ्यूचर्स की प्राइस उसको ग्रैब करने के लिए, उसको मैच करने के लिए ऊपर की तरफ जाएगी। तो अगर मैं किसी और पेयर को आपको दिखा दूं, आप ये देख सकते हैं बीसीएच में भी funding rates काफ़ी नेगेटिव हैं। तो हम नॉर्मल बीसीएच का पेयर देखते हैं जाके, बीसीएच ये आप देख सकते हैं 213.1 चल रही है इस वक्त प्राइस। और जैसा कि हमने अभी बताया है आपको कि नेगेटिव हो तो कम होगी प्राइस, तो फ्यूचर्स में प्राइस कम होनी चाहिए। और ये आप देख सकते हैं 212.86।
तो ये फ्यूचर्स की जो प्राइस है स्पॉट की प्राइस को मैच करने के लिए ऊपर की तरफ आएगी ताकि जो वॉलेटिलिटी है उसे कम किया जा सके। इस वक्त मैं आपको कोई लॉन्ग की एग्जांपल नहीं दे सकता क्योंकि ज़्यादातर लोगों ने मार्केट में शॉर्ट ओपन किया है और अगर आप स्क्रीन को देखें तो यहाँ पे आपको ज़्यादातर ग्रीन नज़र आ रहा होगा और साथ नेगेटिव होगा। तो बेसिकली 0.01 से कम है और ज़्यादातर लोगों ने शॉर्ट ओपन किया हुआ है। तो मैं आपको इस वक्त एग्जांपल नहीं प्रोवाइड कर सकता, लेकिन आपको एक कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा कि अगर तो लॉन्ग ओपन होते, इसका मतलब है कि फ्यूचर्स की प्राइस स्पॉट की प्राइस से ज़्यादा है और स्पॉट की प्राइस मैग्नेट की तरह काम करती है। इसलिए उन लोगों ने जिन्होंने लॉन्ग ओपन किया कि वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं मार्केट ऊपर की तरफ जाएगी, मार्केट उन्हें लिक्विडेट करने के लिए नीचे आ जाएगी, स्पॉट उनके लिए मैग्नेट का काम करेगा। Last but not the least कि आपने आखिर funding rates को जज कैसे करना है। अगर बाइनांस पे इस वक्त 0.002% नेगेटिव चल रहा है फंडिंग रेट, तो सामने वाली डी वाई डी एक्स पे या बायबिट पे इस वक्त न्यूट्रल की तरफ जा रहे हैं funding rates. तो बेसिकली आपने किसी एक एक्सचेंज को नहीं देखना, यहाँ पे आपने सिंपल आना है कॉइन ग्लास वेबसाइट पे, आपने funding rates को करंट में देखना है कि क्योंकि आप करंट में देख रहे होंगे कि मार्केट क्या मूव ले सकती है। इस वक्त अगर आप देखें तो ज़्यादातर लोग यहाँ पे शॉर्ट करके बैठे हैं और आहिस्ता आहिस्ता जो प्राइसेस हैं कुछ न्यूट्रल हो रही हैं, कुछ न्यूट्रल हो चुकी हैं, कुछ जगहों पे लॉन्ग ओपन है, लेकिन इन जनरल अभी शॉर्ट ज़्यादा ओपन है मार्केट में। तो आपने नेक्स्ट टाइम अगर मार्केट का मूव प्रिडिक्ट करना हो तो आप funding rates का इस्तेमाल कर सकते हैं। और मार्केट अगर कोई ख़ास मूव दिखा रही हो, मार्केट अगर सपोर्ट एरिया पे आ चुकी है और उसकी लिक्विडेशन भी आपको पता है कि वो ऊपर है, हम नेक्स्ट वीडियो में जिस पे डिस्कस करेंगे, तो funding rates की वहाँ मदद से आप एक जज कर सकते हैं, प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि मार्केट का नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है। वीडियो के आखिर में आपको यही कहूँगा कि आपने कभी भी सिर्फ एक रीज़न की बेस पे ट्रेड नहीं लेना, चाहे वो कोई ट्रेंड लाइन हो, चाहे वो कोई सपोर्ट एरिया हो, डिमांड जोन हो, या funding rates हो, या लिक्विडेशन लेवल्स हो। आपने हमेशा मल्टीपल कॉन्फ्लुएंसेज होने चाहिए आपके पास, मल्टीपल रीजंस होने चाहिए आपके पास ट्रेड लेने के लिए, तभी आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर बन सकेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही, और हमेशा एक बात याद रखें कि knowledge is not power until executed.